तो देखा दर्शकों, आपके जीवन में सरकारी नौकरी का योग है या नहीं, ये तो हमने आपको बता दिया। लेकिन अगर आपके जीवन में सरकारी नौकरी का योग नहीं है तो इस योग को आप कैसे जगाएं और किन उपायों से आप न सिर्फ सरकारी नौकरी बल्कि प्राइवेट नौकरी पा सकते हैं, किस प्रकार से अपना रोजगार एक तरह से पा सकते हैं, इस पर हम आपको अब छोटे-छोटे उपाय बताने जा रहे हैं जो कि आजमाए हुए उपाय हैं और ये बहुत सटीक उपाय हैं जो लोगों के जीवन में अपना असर भी दिखा चुके हैं। तो ऐसे उपाय देखिए और बहुत शीघ्र पाइए सरकारी नौकरी या फिर कोई भी नौकरी जो आपके जीवन को का जो निर्वाह है उसे करने में आपकी सहायता प्रदान करे। सरकारी नौकरी के लिए आप प्रतिदिन कम से कम 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। मंगलवार को हनुमान मंदिर अवश्य जाएं और वहां ओम हनुमते नमः मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से आपके समस्त ग्रह दोष आसानी से शांत हो जाएंगे। शिव मंत्र। सरकारी नौकरी दिलाने में शिव मंत्र भी बहुत चमत्कारी असर दिखाता है। सोमवार का व्रत रखने के साथ साथ आपको प्रतिदिन 1000 बार महामृत्युंजय मंत्र का जाप अवश्य करना है। आवश्यक नहीं कि सारा जाप एक ही दिन में एक ही बार में कर लिया जाए। आप इसे दिन में सुबह, दोपहर और शाम में विभाजित करके भी कर सकते हैं। ऐसा करने से सरकारी नौकरी मिलने की गारंटी है। महामृत्युंजय मंत्र इस प्रकार है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनार मृत्युर्मुक्षी मामृतात्। शनि महाराज की आराधना। सरकारी नौकरी में बाधा खड़ी करने वाले रूठे शनिदेव को आप जितना जल्दी मना लेंगे उतनी जल्दी आपको सरकारी नौकरी मिल जाएगी। इसके लिए आपको 7 शनिवार शनि मंदिर जाकर दिया और तेल अर्पित करना होगा। साथ ही साथ शनिवार को काली चीजों का दान करने से विशेष लाभ होगा। प्रतिदिन ओम शम नो देवीर भिष्टे आपो भवन्तु पीतिये शम योरभि स्त्रवन्तु नः का जाप आप शाम के समय करें। ध्यान रहे कि जाप संख्या 23,000 तक होनी चाहिए, जिसे आप 7 दिन में बराबर बराबर विभाजित करके भी कर सकते हैं। विष्णु जी की पूजा और मंत्र। भगवान विष्णु जी की पूजा भी आपको सरकारी नौकरी प्राप्ति में मदद कर सकती है। आप सुबह स्नान कर सूर्यदेव को जल अर्पित करें। हर बृहस्पतिवार को भगवान विष्णु का व्रत रखें और पूजा करें। अगर कुंडली के अंदर बृहस्पति ग्रह शक्तिशाली हो जाए तो इससे सरकारी नौकरी मिलने में मदद मिल सकती है। साथ ही साथ करोमि यत यत सकलम परस्मै नारायणेति समर्पयामि इस मंत्र का जाप भी नित्य कम से कम 108 बार अवश्य करें। इससे भी आपको सरकारी नौकरी मिलने में काफ़ी सहायता मिलेगी। अगर आपको स्वस्थ जीवन और चिंतामुक्त नौकरी चाहिए तो उसके लिए आपको ऊपर बताई गई पूजा के साथ साथ दिन में 51 बार गायत्री मंत्र का जाप भी अवश्य करना चाहिए। गायत्री मंत्र से आप तनाव और अवसाद यानी डिप्रेशन की समस्या से पूरी तरह मुक्ति पा सकते हैं। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
तो आज हमने आपको जो भी उपाय बताए हैं उनमें से आप कोई भी एक उपाय अपना सकते हैं, लेकिन उसके साथ जो सबसे आवश्यक कार्य है वो ये करना है कि निश्चित तौर पर आपको सरकारी नौकरी पाने के लिए आपको इन उपायों के साथ-साथ इक्यावन बार गायत्री मंत्र का जाप भी अवश्य करना चाहिए। इसके साथ ही साथ प्रतिदिन पाँच मिनट तक ध्यान करते हुए सरकारी नौकरी के लक्ष्य को मन मस्तिष्क में अवश्य बिठाएं।